सो मेनली यही दो तीन equipments हैं जो हम अपने चाइनीज़ कुजीन में, चाइनीज़ रेस्टोरेंट में अलग से यूज़ करेंगे या करने की ज़रूरत हमें पड़ सकती है। अदरवाइज़ जो मोस्टली equipments हैं, मोस्टली जो सामान होता है, हम अपने Indian रेस्टोरेंट से उठा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम अपना काम शुरू कर सकते हैं। तो चलिए, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel जनता डिमांड में। मैं हूं दीपक आर्या, आपका दोस्त, आपका मित्र। हर बार की तरह वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पे नए हैं तो, और बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा ताकि हम हर बार टाइम से कनेक्ट हो पाए। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज मैं बताऊंगा कि जो चाइनीज़ कुजीन है या चाइनीज़ रेस्टोरेंट है उसमें हम क्या equipments यूज़ करेंगे या क्या equipments हमें यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी। पूरी डिटेल से मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि मैंने बताया, मेनली दो तीन equipments हैं जो हमें अलग से यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है, अदरवाइज मोस्टली equipments आप Indian रेस्टोरेंट से उठा सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ क्या-क्या equipments हैं जो हमें यूज़ करने पड़ेंगे। सो, सबसे पहला जो इक्विपमेंट है वो है चाइनीज़ रेंज। आप सामने देख रहे होंगे दो टैप लगे हुए हैं चाइनीज़ रेंज में, एक फिल्टर वाटर के लिए, एक फ्रेश वाटर के लिए। फ्रेश वाटर जो आपकी कढ़ाई है, आपकी वोक है, उसे वॉश करने के लिए यूज़ करते हैं। तो आप जानते होंगे जो चाइनीज़ शेफ़ होते हैं उन्हें बार-बार पानी की ज़रूरत पड़ती है अपनी कढ़ाई को वॉश करने के लिए। इधर-उधर ना जाके वो अपनी कढ़ाई यहीं पे वॉश कर सकते हैं। उसके बाद जो वेस्ट बच जाता है, पानी जो वॉश किया हुआ है, उसे भी वो यहीं पे डाल देते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, इसमें एक ओदी टाइप से बना हुआ है, तीन तरफ से इसमें बॉर्डर बना हुआ है और पीछे की तरफ फ्लैश लगी हुई है, तो यहीं पे वो पानी डाल देते हैं, वेस्ट डाल देते हैं। उसके बाद इनबिल्ट इसमें एक ड्रेनेज सिस्टम होता है जिसके थ्रू वो पानी नीचे निकल जाता है, वेस्ट नीचे ड्रेन हो जाता है। तो आप देखिए इसमें एक रिंग लगा हुआ है, ये हर एक उसमें एक ऊपर की तरफ रिंग लगा हुआ है, राउंड रिंग लगे हुए हैं ब्लैक कलर के। यहाँ पे वो इसका बेनिफिट ये है, जो वॉक होती है कई बार वो भारी वॉक हो जाती है, उसमें काफ़ी मटेरियल डालते हैं, तो वो अच्छे से मूव करने के लिए ये राउंड रिंग पे हिला सकते हैं, उसको अच्छे से मूव कर सकते हैं। तो इसका एक ये बेनिफिट होता है। उसके बाद ये अंदर की तरफ आप देखोगे इसमें एक ड्रम बोलते हैं इसको, ड्रम बना होता है जिससे हीट बाहर की तरफ नहीं आती और फ्लेम बीच-बीच में रहती है। हाई फ्लेम चाहिए होती है शॉट मारने के लिए। ये कई तरीके के होते हैं, सिंगल, डबल, 1+1, जैसे ये चाइनीज़ एक बीच में है और साइड में Indian है। उसके बाद ये कॉन्टिनेंटल में यूज़ होता है, इसके नीचे एक ओवन भी लगा हुआ होता है। और ये वो झाड़ू टाइप से है जो मैं बता रहा था, वॉक को वॉश करने के लिए यूज़ होता है। ये वॉक है, कई तरीके की वॉक होती हैं।
आजकल तो इसमें जो हम बोलते हैं कि नॉन स्टिकी होती है, नॉन स्टिकी भी यूज़ होती है, ये देख लीजिए। सो मेनली यही कुछ equipments हैं जो हमें अलग से ज़रूरत पड़ेगी हमारे चाइनीज़ कुजीन या रेस्टोरेंट में यूज़ करने के लिए। अदरवाइज़ जैसा कि मैंने बताया, अदर जो equipments है आप Indian cuisine से रेस्टोरेंट से उठा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो equipments की डिटेल्स है वो मेरी इससे पहले की तीन चार वीडियोस में काफ़ी अच्छे से डिटेल्स में बताया गया कि क्या-क्या equipments आप यूज़ करेंगे या equipments होते हैं आपके रेस्टोरेंट के लिए, तो आप अदर वीडियो देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।